भागलपूर में होमगार बहाली के दोरान फरजिवारा करता एक सिक्षक पकड़ा गया है बहाली के दोरान उची कूर के चाट में सिक्षक गरबड़ी कर रहा था हाला कि समय रहते अन्य अधिकारियों के नजर में वो आ गया जिसके बाद उसके खिलाफ मामला दर्श कर लिया गया है वह विभाग ने उसे फिलहाल निलंबित कर दिया है आरोपी सिक्षक अनुसूचित जाती जन जाती में सहायक सिक्षक के पत पर तैनात है होमगार बहाली में उसकी ड्यूटी लगाई गई थी जानकारी के मताबिक माडवारी कॉलेज में गरी रक्षक अभ्यार्थी के हाई जम के चाट में ओवर राइटिंग को लेकर चंपन अगर मद्विद्याल अनुसूचित जाती जन जाती के सहायक सिक्षक शशी भूशन राय को निलंबित कर दिया गया D.E.O. संजय कुमार ने बताए कि सिक्षक पर 4.3 इंच को 4.9 इंच करने का रोप लगा था बता दें कि जिले में होमगाज की बहाली प्रक्रिया शोमवार को खत्म हो गई अब जल्थी सभी का फानल मेरिट लिस्ट तयार किया जाएगा बहाली के अंतिम दिन शोमवार को भागलपूर और नोगशिया की 367 महिलाए बहाली में शामिल हुई भागलपूर की 223 और नोगशिया पुलस जुले की 144 महिलाए शाररिक परिक्षा और मेडिकल ज्वाज के लिए पहुँची बता दे की भागलपूर की 750 और नोगशिया की 328 महिलाओ ने आविदन दिया था सोमवार को तेज धूप और गर्मी की वज़ों से न सर्फ अभ्यार्थियों को बलकि ड्यूटी पर तैनात कर्मियों को भी परिशानी हुई बहली प्रक्रिया के दोरान दोर समन्वेक के साथ ही चार अभ्यार्थी भी मूर्चित हो गई जुसके बाद समन्वेक को अस्पताल भेजा गया जबकि अभ्यार्थियों को मैदान में ही मेडिकल सुविधा उपलब्द कराई गई जिससे वो ठीक हो गई महिलाओं के बहाली को देखते हुए महिला पुलिस पदादी कारे और जवानों की पर्याप्त संख्या में प्रतिन्युक्ती की गई थी उदर होमगाट बहाली में शनिवार को शामिल हुए रंगरा चौक के आपबंधिक तौट पर सफल अभ्यार्थियों की सूची जारी कर दी गई है उस प्रखन के 183 अभ्यार्थियों को सफल घोसित किया गया है जिन में पांच को मेडिकल अनफिट करार दिया गया है होमगाट बहाली में शामिल सफल अभ्यार्थियों को आपबंधिक सूची बहाली के अगले ही दिन जारी कर दिया जा रहा है होमगाट के जिला समदेश्टा के मताबिक फानल मेरिट बनाने का कारे भी शुड हो गया है उन्होंने बताए कि बुधवार की रात तक फानल लिस्ट तयार कर ली जाएगी बहाली में दौर में पास करना जरूरी है जबकि उची, लंबी कूद और गोला फेक के लिए पांच-पांच अंक प्रदान किये जा रहे है उन्हें 15 अंकों में मेरिट बननी है, 4 माई से बहाली प्रक्रिया शुरू हुई थी जो सोमवार को समाप्त हो गई सोमवार को माणवारी कॉलेज मैदान में प्रशासनिक और पुलस पदाधी कारी भी मौजूद थे बता दिये कि बिहार में होमगार्ट के लिए 2009 और 2011 में आवेदन मांगे गए थे हाला कि विभिन ने कारणों की वज़ों से बहाली की प्रक्रिया अटकती रही बाद में अभ्यार्थियों को अंदोलन तक करना पड़ा जिसके बाद पिछले कुछ माहीनों से बहाली की प्रक्रिया शुरू की गई फिलहाल लगभग जिले में बहाली की प्रक्रिया खत्म हो चुकी है बहाली की प्रक्रिया खत्म होने के बाद सभी को नियुक्ती पत्र जारी कर दिया जाएगा और उसके बाद उन्हें नियमित ड्यूटी दी जाएगी भागलपूर से बोलता भी हार की रिपोर्ट अगर अभी तक आप पने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें साथ ही अगर आप यह वीडियो फेस्बुक के माध्यम से देख रहे हैं तो पेच को फॉलो करें